हेलो फ्रेंड वेल्कम बेक तो मैं त्याने अलाशा करते हैं आप सब लोग अच्छे होंगे तो मैं भी अच्छी हूँ आज मैं आप लोग को गाजर के साथ चावल की एक रसेपी शेयर करने वाली हूं तो आप लोग डेली नॉर्मल चावल खाके विए अगर बोर हो गए हो तो यह ट्राइकर सकता है तो चावल को दूल लेते हूँ और घाजर को भी कद्दुक्रस करने पर लेघाए हुआ मैं ने लाए को पर जुल के राइसação कार में डाल दिया है कुछे मेरे खूप सारा पाने डालेंगे मैंने पर्द्ध दू-धा दारचेनी डाल देंगे थोड़ा साथ तेल आड़ करेंगे एक चमप्रेट में देल ले लिया है इसमें धिंद्धध करेंगे यह जब तक चावल हमारा नहीं बन जाता है पूरी तरह हम इसी कर लेंगे जली इसको बॉइल होना देता है दूसरे दरक में गाजर को भी कद्दू कर लेती हूं देखिए चावल इधर बॉयल होना चालो हो गया है तो मैंने यहां पर गाजर को भी कद्दू कर लिया है मेरे पास तुरा सा मठर था मैंने वो ले लिया और मैंने तुरा सा किसमिस ले लिया जो हम चावल में मिस्स तो चावल को हम अच्छे से पका लेते हैं 90 परसं तक इसके बाद फिर हम यह सब चीज़े इसमें एड कर देंगे चावल हमारा रेडी हो गया है अभी हम इसमें मटर किसमिस और गाजे डाल देंगे और अभी हम इसको अच्छे से मिक्स कर देंगे तब हम इसको एक मिनिट के लिए पका लेंगे मटर गाजर और किसमिस के साथ इसके बाद हम इसको निकाल लेंगे कि देखिए इसमोबाल आने देंगे इच्छे से एक मिनिट के लिए इसके बाद हम इसको निकाल के इसकी पानी हम छान लेंगे में रैसा कोकर बंद कर दिया है आपकी पास रैसा कोकर नहीं तो पतिले में भी इ monopol आपके और आरे इ 거지 मदद से आप पानी निकाल सकते चीब आपका ऐगा इसके और अधेगा निकाल देती हो इसे पानी निकालस देते हें यत शलेगर, आधे निकाल डूट्याएं raised कहले मेरी चावल सब झाल सब तो यहाई है तो चलिए आज के लिए इतना ही यह जाबुर मेरा बन चुका है थाने के लिए रेड़ी है तो अगर आपको यह वाला रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरू करताना कमेंट सेक्शन में बताना थैंक्यू सो मच फॉर वाचिंग नेक्स्ट वीडियो में नेक्स जो यह सब्सक्राइब कर दितने तब तक के लिए बाई बाई